नमस्कार दर्शकों, मैं हूं kamal shrimali। आप सभी का स्वागत अभिनंदन हमारे धन समृद्धिदायक उपायों के इस एपिसोड में। कहा जाता है कि प्रसन्नता घर को स्वर्ग बना देती है। भारत में एक महान कूटनीतिज्ञ आचार्य चाणक्य हुए थे। उन्होंने कहा था कि वह गृहस्थाश्रम, वह घर धन्य है, स्वर्ग तुल्य है, जिस घर में सदा प्रसन्नता दिखाई देती हो, जिस घर में हंसने की मुस्कुराने की स्थिति दिखाई देती हो, हंसने की आवाज़ें आती हो। विवाह संस्कार के अवसर पर भी जो मंत्र बोले जाते हैं उनमें कहा जाता है कि बेटी तेरा घर ऐसा हो जहां रात में दिन में कभी भी रोने की तड़फने की आवाज़ें न आए। ऐसा घर जहां कोई भी कलह की आवाज़ ना सुनाई दे। ऐसा घर जहां सब एक दूसरे को नीचे गिरा करके खुश नहीं होते हो, बल्कि एक दूसरे को आगे बढ़ा करके खुश होते हो, वह घर तुझे मिले, ऐसा घर तुझे मिले, वहाँ की तू रानी बन करके रहे। ये गृहस्थी का उत्तम स्वरूप है। चाणक्य ने अपने शिष्यों से कहा कि दौलत कमाओ या ना कमाओ, लेकिन अपने घर में सुख शांति प्रसन्नता जरूर कमाओ। जो आदमी अपने घर में सुख शांति प्रसन्नता नहीं रख सकता, जो प्रसन्नता से जीवन नहीं जी सकता, जिसके बच्चे मुस्कुराते हंसते नहीं हो, जिसके घर में पति पत्नी के बीच में प्रेम के संवाद न होते हो, जिन भाइयों में प्रेम और सौहार्द न हो, जिस घर की दीवारों में ईर्ष्या द्वेष बसा हुआ हो, वह घर स्वर्ग नहीं नरक के समान है। दौलत आ भी जाए तो उस दौलत का आप क्या करोगे? जहां चैन से बैठ करके खा ना सको, जहां चैन से सो न सको, जहां प्रसन्नता से आप जीवन न चला सको, वह घर घर थोड़ा ही है। चाणक्य ने कहा है कि सानंद सदनम, सदन ऐसा होना चाहिए, घर ऐसा होना चाहिए जो आनंद से परिपूर्ण हो। वेदों में इसके लिए और शब्द आया है, घर ऐसा हो जिसमें घी दूध की नदियां और नहरें हो, शहद की तो घर में नहर बह रही हो, ऐसी जगह स्वर्ग है। आदमी जो कामना करता है वह सब पूरी हो जाती है, क्योंकि वहाँ कल्प वृक्ष है। ये सारा वर्णन हम लोग स्वर्ग का पढ़ते हैं, लेकिन देखा जाए तो अगर हम अपने घर को ठीक से व्यवस्थित कर लें और सब कुछ आपको यहीं मिल जाए तो सोच लेना मेरे प्रभु ने मुझको स्वर्ग यहीं दे दिया है। न स्वर्ग धरती के नीचे है, न आकाश में है, न कहीं ऊंचे स्थान पर है। यहीं इसी धरती पर अपना स्वर्ग लाने की कोशिश कीजिए। नरक वह होता है जहां पर आग जल रही है, जहां बीमारी की पस बह रही है, जहां कोड़ी बनकर के लोग बैठे हुए हैं, एक दूसरे को काटा जा रहा हो, जिस घर में बीमारी पीछा न छोड़े, लड़ाई झगड़ा खत्म न होता हो, रोज ईर्ष्या और द्वेष बढ़ जाता हो, जहां क्रोध की अग्नि बुझती ही न हो, रोज उसमें ईंधन डाला जाता रहा हो, सोच लेना वहां नरक है। अच्छा घर वह है जिस घर में आनंद और प्रसन्नता है। ये लक्ष्मी का विशेष गुण है। यदि आप लक्ष्मी को अपने घर में विराजमान रखना चाहते हैं तो उस घर में आनंद और प्रसन्नता की वर्षा कीजिए, उसमें आनंद और प्रसन्नता पैदा कीजिए।
अब मैं आपको वो स्थितियां बताने जा रहा हूं जो आपको अपने घर में कभी नहीं करनी है, क्योंकि इससे लक्ष्मी रूठ करके घर से चली जाती है। लक्ष्मी रूठ करके चली जाए ऐसी गलतियां आप भूल से भी नहीं करना चाहेंगे। वो गलतियां क्या है ये जरा ध्यान से सुन लीजिए। कई बार अनजाने में ऐसी गलती कर बैठते हैं हम लोग जो लक्ष्मी के रूठने का कारण बन जाती है। यह कारण ऐसे हैं जो विष्णु भी गलती करे लक्ष्मी उनका साथ छोड़ जाए। शास्त्रों में मौजूद कथाओं और मान्यताओं के अनुसार स्वयं लक्ष्मी ऐसा कहती है। गीता में भगवान ने कहा है कि कम सोने वाले और अधिक सोने वाले दोनों के ही मनोरथ सिद्ध नहीं होते, यानी सोने के जो समय है उस समय ही भगवान का ध्यान करके सोना चाहिए। कुछ लोगों को जब नींद आ जाती है तो सो जाते हैं, ये उचित नहीं है। मार्कंडेय पुराण के अनुसार शाम के समय जब सूर्यास्त हो रहा हो उस समय भूल कर कर भी नहीं सोना चाहिए और प्रातःकाल जब सूर्योदय के समय सोने वालों पर भी लक्ष्मी की कृपा नहीं रहती है। अर्थात ये पहला आपका दुर्गुण है, अवगुण है, जिसको आपने ठीक करना है। सेकंड चीज है कि अगर आपको दोस्तों से कपड़ा मांग करके पहनने की आदत है, दोस्तों की मोटरसाइकिल या कार लेकर के अक्सर घूमने चले जाते हैं, तो यह आदत सुधार लीजिए। शास्त्रों में कहा गया है कि जो व्यक्ति पराया धन, दूसरों के वस्त्र, दूसरों की सवारी, दूसरों के घर में रह करके जीवन यापन करता है, उसके पास में लक्ष्मी नहीं ठहरती। जो व्यक्ति दूसरों की स्त्री से संबंध रखता है अथवा कुदृष्टि रखता है, उसके धन का भी नाश हो जाता है। रावण ने सीता का हरण किया और बाली ने सुग्रीव की पत्नी पर अधिकार कर लिया। इसका परिणाम यह हुआ कि दोनों को अपना साम्राज्य और जीवन गंवाना पड़ा। इंद्र ने देवी अहिल्या का मान भंग किया, जिसके परिणाम स्वरूप उसे भी देवलोक से भागना पड़ा। अब मैं आपको तीसरा अवगुण बता रहा हूं जिसको करने से लक्ष्मी रूठ करके चली जाती है। ईश्वर ने हर जीव को पेट दिया है, इसलिए उसे पालना जरूरी है। इसका पालन भोजन से होता है, लेकिन भोजन करते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपके खान पान में कोई ऐसी वस्तु नहीं हो जिससे आपका स्वभाव और आपका मन दूषित हो। महाभारत के शांति पर्व में बताया गया है कि देवी लक्ष्मी कहती है कि जो व्यक्ति जुआ, चोरी और मांस मदिरा का सेवन करता है उसके घर में मैं कभी नहीं ठहरती। देवी लक्ष्मी का भक्त राजा बलि की एक छोटी सी कथा है कि उसने एक बार मांस मदिरा का सेवन किया, इससे आवेश में आकर बलि ने ब्राह्मणों का अपमान कर दिया। देवी लक्ष्मी इससे कुपित हो गई और इसका परिणाम यह हुआ कि भगवान विष्णु वामन के रूप में राजा बलि के पास में आए और उसके राजपाट पर अधिकार कर लिया। जुआ खेलने के कारण युधिष्ठिर को इंद्रप्रस्थ राजवैभव गंवा करके भाई और पत्नी के साथ वन वन भटकना पड़ा। राजा विराट के राज में काफी समय तक दास बन करके रहना पड़ा। अब आता है लक्ष्मी के रूठने का अगला अवगुण।
शास्त्रों में कहा गया है कि स्त्रियों में देवी लक्ष्मी का वास होता है। जिस घर में माता, जिस घर में पत्नी, जिस घर में बहन और जिस घर में पुत्री का अपमान किया जाता है, उस घर में लक्ष्मी ठहरना पसंद नहीं करती। लक्ष्मी के नाराज होकर के चले जाने पर ऐसे घरों में लक्ष्मी की बहन दरिद्रता आकर के बस जाती है, जिससे दिनों दिन घर की स्थिति खराब होने लगती है। कलह और आर्थिक तंगी के कारण व्यक्ति का हर दिन कष्ट में बीतने लग जाता है। तो ये थे कुछ अवगुण। आपने अपने जीवन में इन अवगुणों को हटाना ही पड़ेगा, तभी लक्ष्मी आपके द्वार पर दस्तक देगी, तभी लक्ष्मी का आगमन आपके घर में होगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि दीपावली की रात लक्ष्मी आगमन के संकेत क्या होते हैं। यदि वो आपको दिख जाए तो ये आप मान करके चलिएगा कि दीपावली का आगमन अतः लक्ष्मी का आगमन आपके घर में होने जा रहा है। दीपावली की रात देवी लक्ष्मी धरती पर आती है। इस रात जिस घर पर देवी की कृपा हो जाती है, लक्ष्मी की कृपा हो जाती है, उनके लिए पूरा वर्ष सुखद रहता है। धन आगमन और लाभ का स्रोत बना रहता है। भौतिक सुख के साधन और स्थायी संपत्ति में वृद्धि होने लगती है। शकुन शास्त्र और प्राचीन मान्यताओं के अनुसार दीपावली की रात कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जिनसे आप जान सकते हैं कि इस वर्ष आप पर लक्ष्मी की कृपा हुई है या लक्ष्मी की कृपा बन रही है। दीवारों पर दौड़ती हुई छिपकली आपको यूं तो अक्सर दिख जाएगी, लेकिन दीपावली की रात छिपकली का दिखना बड़ा ही दुर्लभ होता है। इस रात अगर आपको छिपकली दिख जाए दीवार पर तो ये बड़ा ही अच्छा शकुन माना जाता है, यह लक्ष्मी की कृपा का सूचक माना गया है। एक और बात, घर में घुस कर के बिल्ली अक्सर दूध पी जाती है और आप इससे दुखी हो जाते हैं, लेकिन दीपावली की रात अगर बिल्ली घर में आ जाए तो एक प्रकार से जश्न मनाना चाहिए, एक प्रकार से खुशी मनानी चाहिए। यह धन वृद्धि का सूचक है, धन वृद्धि का इंडिकेशन है। बिल्ली को नकारात्मक ऊर्जा का संचार करने वाला जीव माना गया है, लेकिन दीपावली की रात घर की छत पर बिल्ली आकर के चली जाए या घर में आकर के बिल्ली चली जाए तो इस शगुन को, इस सिचुएशन को स्थायी लक्ष्मी की प्राप्ति का संकेत मानना चाहिए। देवी लक्ष्मी का वाहन उल्लू को माना गया है। माना जाता है कि दीपावली की काली अमावस रात में देवी लक्ष्मी अपने वाहन पर बैठ करके भ्रमण करती है, इसलिए इस दिन उल्लू का दिखना बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि इस दिन उल्लू का दिखना देवी लक्ष्मी की कृपा से ही संभव होता है। आपने छछूंदर का नाम सुना होगा। वो जो छछूंदर जमीन के अंदर बिल बना करके रहता है, यह रात के समय घरों में घुसकर बिखरे अनाज और दूसरे खाद्य पदार्थों को खा करके अपना पेट भरता है। दीपावली की रात को अगर छछूंदर घर में आ जाए तो इसे भी शुभ संकेत समझना चाहिए। इससे साल भर धनागमन बना रहता है, अतः साल भर पैसे की आमद बनी रहती है, इनकम बनी रहती है, ये माना जाता है। दीपावली के दिन गिरा हुआ अथवा कहीं से अटका हुआ धन यदि मिल जाए तो इसे भी शुभ शगुन माना गया है और इस दिन उपहार मिलना भी शुभ माना जाता है। इसलिए दीपावली के दिन एक दूसरे को उपहार देने का रिवाज है, एक दूसरे को उपहार देने की एक प्रकार से प्रथा है।
अब है एक विशेष उपाय कि लक्ष्मी के स्थायी निवास बनाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग आपने दीपावली की रात्रि को जब आप लक्ष्मी का पूजन करें तो आपको ये करना है। दीपावली की रात्रि में लक्ष्मी पूजन के पश्चात, लक्ष्मी पूजन के समय एक चांदी की छोटी सी डिबिया लेनी है जिसमें चांदी का एक ढक्कन हो, या दूसरे धातु की ले सकते हैं। संभव ना हो तो कोई दूसरे धातु की ले लें। उसमें ऊपर तक नाग केसर तथा शहद भर करके इसको बंद कर देना है। ठीक, नाग केसर एक प्रकार से पुष्प होता है और नाग केसर और शहद दोनों भरने हैं, ऊपर तक भरने हैं और फिर इस डिब्बी का आपने ढक्कन बंद कर लेना है। और इसको रात्रि में ही, रात में ही अपने गले या तिजोरी या अलमारी या जहाँ पर आप अपने गहने रखते हैं, रुपए पैसे रखते हैं, वहाँ पर इसको साफ करके, पानी से साफ करके रख दीजिएगा, नहीं तो वहाँ पे चींटियाँ आ सकती है। इसका फिर कुछ भी नहीं करना है, अगली दीपावली तक इसको ऐसे ही वहीं रहने दें। प्रत्येक दीपावली को इस डिब्बी को बदल करके दूसरी डिब्बी रख दें, पुरानी वाली डिब्बी को विसर्जित कर लेना है। और यदि चांदी की डिब्बी है तो वापस इसको साफ करके काम में ले सकते हैं। आप इस डिब्बी को जितनी जगह रखना चाहते हैं, चाहे अपने ऑफिस में, चाहे अपने गोडाउन में, चाहे और कहीं रखना चाहते हैं, जितनी जगह आप रखना चाहते हैं इस डिब्बी को, उतनी संख्या में आप उतनी ही डिब्बियां तैयार करेंगे दीपावली की रात में लक्ष्मी पूजन के समय। और अपने घर में दूसरी रात्रि को रख देंगे और बाकी ऑफिस में, गोडाउन में, जहाँ कहीं भी रखना है वो अगले दिन जाकर के आप रख देंगे। आपके गले तिजोरी में कभी कोई कमी न रहे, ये इस चीज़ का प्रयोग है। लक्ष्मी का स्थायी रूप से आपके यहाँ पर वास हो जाए, ये एक प्रकार से इंडिकेशन है इस उपाय के द्वारा। आपको ये एपिसोड कैसा लगा आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताने का प्रयास करना है। आने वाला समय दीपावली का त्यौहार आने वाला है, आप दीपावली पर क्या करने वाले हैं, किस ढंग से पूजन करने वाले हैं, किस मंत्रों से पूजा करने वाले हैं। आपने अभी तक दीपावली का अवसर, दीपावली का त्यौहार मनाने के लिए, दीपावली पूजन मनाने के लिए क्या तैयारियां कर ली है, ये एक प्रकार से चेक कर लीजिए। अभी भी समय है ताकि कोई वस्तु छूट न जाए जिसके लिए आपको अंत समय में इधर इधर भागना दौड़ना पड़े। हमने दीपावली के अवसर पर दो प्रकार के कलश का निर्माण किया है, एक अक्षर लक्ष्मी कुबेर कलश और दूसरा लक्ष्मी विनायक कलश। जो भी कलश आपको पसंद हो, आपको इसका विवरण निरंतर दिया जा रहा है। जो भी कलश आपको पसंद हो आप समय पर इसको मंगवा करके उस रात, दीपावली की रात में इस कलश के माध्यम से पूजन करें। साथ में विधि विधान भी है, साथ में CD DVD भी है, जिससे कि आप लक्ष्मी का पूजन भी कर पाएँ और सारी रात श्री सूक्त का पाठ भी कर पाएँ।
स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ लक्ष्मी आपकी झोली खुशियों से भर दे। धन्यवाद।
इस दीपावली रहे तैयार, मां लक्ष्मी और धनाध्यक्ष कुबेर आ रहे हैं आपके द्वार, लेकर सुख समृद्धि, कीर्ति, वैभव अपार। दीपावली एक ऐसा पर्व है जो अमावस्या की काली अंधेरी रात को भी प्रकाश पर्व में बदल देने की क्षमता रखती है। अब आप ही सोचिए कि ये पर्व क्या आपके जीवन के अभाव, अशांति, कलेश को नहीं मिटा सकती? जी हाँ, मिटा सकता है, यदि आपको भी आशीर्वाद मिल जाए, ईश्वर का मार्गदर्शन मिल जाए, गुरु का सहयोग मिल जाए, दिव्य शक्तियों का, प्रभावशाली मंत्रों का और विलक्षण सामग्रियों का, तो आप भी बदल सकते हैं अपना जीवन इस दीपावली पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ। साक्षात मां लक्ष्मी को आमंत्रित करें इस अमूल्य अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से और प्राप्त करें समृद्धि, शांति, सुख, सफलता पूरे वर्ष भर। इस कलश में समावेश है 27 विलक्षण सामग्रियों का। इन एक एक सामग्री को मंत्र जाप, अनुष्ठान, प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है pandit shrimali जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा, ताकि आपको मिले अथाह धन, यश, कीर्ति, वैभव। तो देर किस बात की, एक क्षण भी व्यर्थ गवाए बिना आज ही अभी ऑर्डर करें दीपावली पैकेट का और इस बार रोक ही ले मां लक्ष्मी को चिरकाल तक के लिए।